हेलो स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स आज का हमारा जो लेक्चर है इसमें हम जानेंगे what is the relation between linear and angular velocities. तो स्टूडेंट सबसे पहले हम बात कर लेते हैं व्हाट इज लीनियर वेलोसिटी। तो लीनियर वेलोसिटी का जो टॉपिक है मीन्स चैप्टर नंबर वन मैंने अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर दिया था। So many formulas and numericals we have discussed already in the chapter one. Linear velocity, विस्थापन किस दर के साथ बदल रहा है, चेंज हो रहा है, that is the linear velocity, the rate of change of displacement with respect to time. यदि ऑब्जेक्ट है जो एक सीधी लाइन में जा रहा है, that is the linear velocity, उसका विस्थापन किस दर के साथ चेंज हो रहा है उसे हम क्या कहते हैं, लीनियर वेलोसिटी। लेकिन स्टूडेंट यहां पर केस इज डिफरेंट। जो ऑब्जेक्ट है मान लेते हैं रिवॉल्विंग और you can say moving in anti clockwise direction, तो स्टूडेंट्स इसका कोणीय वेग क्या होता है, एंगुलर वेलोसिटी, जिसे हम ओमेगा के साथ क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, वो होता है इसका जो पोजीशन वेक्टर है वो कितना स्वीप आउट हो जाता है with the passage of time, means change in the angle. तो अब हम एक संबंध बनाने जा रहे हैं between the linear and angular velocities में क्या संबंध होगा, आइए इसको फर्दर हम डिस्कस कर लेते हैं। नाउ स्टूडेंट्स, अब हम मान लेते हैं जो ऑब्जेक्ट का मोशन है that is anti clockwise direction.
Anti clockwise direction. तो सबसे पहले हम कंसिडर ये मानकर चलते हैं the object moving with uniform angular speed omega. तो जो ऑब्जेक्ट का मोशन है, जो गति है, हम ये मानकर चलते हैं that is a constant uniformly. वो क्या करता है? यूनिफॉर्म एंगुलर स्पीड, ना तो उसकी स्पीड बढ़ रही है और ना ही कम हो रही है, moving with a uniform angular speed, ये हम मानकर चलते हैं। आगे अब सेंटर क्या है? सेंटर ओ है। जो सर्कल में ये ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है इसका सेंटर कहां पर है? That is O in a circular path move कर रहा है ऑब्जेक्ट। मान लेते हैं suppose that at any time t the object is at point A. तो कल्पना करते हैं किसी समय टी पर जो ऑब्जेक्ट था वो एट पोजीशन ए मीन्स बिंदु ए पर है। अब इसका पोजीशन वेक्टर क्या होगा students? O A vector equal to the radius of the circle R, that is R vector. अब इसके आगे स्टूडेंट्स मान लेते हैं at time t plus delta t, T समय पर ये बिंदु ए पर था, अब समय और क्या जा, हो जाता है, स्पेंड हो जाता है। तो after some time it reaches at point B, means change कितनी हुई समय में, डेल्टा टी। तो बिंदु बी पर जब था जे means time T plus delta T, T plus delta T, इतनी चेंज आ जाती है समय में। It reaches at point B. Now position vector O B vector कितना होगा? मान लेते हैं जब ए से जे बी जाता है थोड़े समय के लिए हम मानते हैं, मीन्स समय में कितना, कितनी बढ़ोतरी होती है, कितना इंक्रीज होता है, डेल्टा टी। तो जो लीनियर डिस्प्लेसमेंट होती है इसकी, दैट इज डेल्टा आर, कितनी होती है, डेल्टा आर। समय मैंने बहुत कम माना है, तो this is R and this is delta R, तो ये कितना होगा? R plus delta R. अब इसे वेक्टर फॉर्म में लिख लेते हैं, O B vector equal to R vector plus delta R vector. Now position vector in the time delta T, कितना स्वीप आउट होता है, वो कितना कोण बनाता है with the centre, that is a delta theta. Delta theta हम इसे डेल्टा थीटा मानते होते हैं। तो एंगुलर स्पीड और जो कैसे एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा कितनी होती है? Delta theta over delta T. इसका जो एंगल है, एंगल है वो कितना चेंज आती है with the passage of time. और इसे कैसे लिख सकते हैं? Delta theta equal to omega multiply by delta T. इसे मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर वन। नाउ ये जो डिस्प्लेसमेंट है डी आर स्टूडेंट्स, ये किसके इक्वल हम मानते हैं, कितना एंगल चेंज हुआ, that is a delta theta, इसका रिलेशन है। नाउ स्टूडेंट्स आगे हम बात करते हैं with the help of trigonometry. यदि हम ट्रिग्नोमेट्री के रूल्स अप्लाई करें तो ये जो एंगल है डेल्टा थीटा, डेल्टा थीटा ये किसके इक्वल होगा? आर्क ए बी, ये जो आर्क है ब्लू कलर के साथ शो की है, arc A B over radius that is O A. अब स्टूडेंट्स मैं अगेन रिपीट करने जा रहा हूं, यदि टाइम पीरियड ज्यादा होगा, तो ये जो लीनियर डिस्प्लेसमेंट है shown by red colour, arrow जो रेड है, A B and arc A B by blue colour, इनका डिफरेंस ज्यादा होगा, इनकी वैल्यू में जो डिफरेंस है, अंतर है, वो ज्यादा होगा। लेकिन स्टूडेंट्स हमने क्या माना है, infinite smiley small time interval. तो स्मॉल टाइम इंटरवल की हम यदि बात करें तो स्मॉल टाइम इंटरवल में ए टू बी ऑब्जेक्ट है वो बहुत कम दूरी तय करता है। वो इतनी कम दूरी तय करता है जो उसका सर्कुलर पाथ है वो लीनियर पाथ के इक्वल हो जाता है। जितना समय हम कम चूज करेंगे उतना ही linear displacement and angular displacement का जो डिफरेंस है वो कम होता है। तो for infinite smiley small interval delta T, ये जो लीनियर डिस्प्लेसमेंट है वो क्या है, सर्कुलर जो है मोशन, सर्कुलर डिस्प्लेसमेंट है उसके इक्वल होगी। Means for infinite smiley small interval delta T हमारे पास डेल्टा थीटा इक्वल टू, अब आर्क किसके इक्वल होगी, means delta R, delta R मैंने मैग्नीट्यूड में लिख लिया है, over R. Now students delta theta हमारे पास है ओमेगा डेल्टा टी, यहां पर डेल्टा थीटा किसके इक्वल है, delta R vector means linear displacement over R. इसे मान लेते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड। अब सेकंड्स की वैल्यू मैं यहां पर लिखने जा रहा हूं। Now using equation second, using equation second, delta theta means delta R vector over R equal to omega delta T.
अब इसे फर्दर लिख लेते हैं ऐसे, delta r vector over delta t equal to omega r, delta t नीचे आर राइट हैंड साइड, रीअरेंज कर लिया। अब students the rate of change of, किसका रेट ऑफ चेंज हो रहा है? Linear displacement with respect to time, that is a velocity. Velocity equal to omega r, ये रहा relation. Velocity, linear velocity equal to angular velocity multiply by r. R क्या था? रेडियस ऑफ सर्कुल, सर्कल, जिस सर्कुलर पाथ में ऑब्जेक्ट क्या था हमारा मूव कर रहा। अब स्टूडेंट्स इसे मान लेते हैं equation number third and this is equation number four. इस केस में स्टूडेंट हमने बिगिनिंग में ये माना था object is moving with uniform angular velocity omega, means जब ऑब्जेक्ट मूव करता था तब उसका मोशन क्या था, यूनिफॉर्म था। स्टूडेंट्स ऐसे भी हो सकता है जो ऑब्जेक्ट है उसका जो मोशन है वो कम और ज़्यादा हो जाता है, मीन्स उसकी जो एंगुलर वेलोसिटी है वो बढ़ रही है, कम हो रही है, बढ़ रही है, कम हो रही है, ऐसे भी हो सकता है, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग। तो उस केस में हम क्या यूज करते होते हैं, एवरेज। क्या यूज करते होते हैं, एवरेज वेलोसिटी फाइंड करते होते हैं। इसी को हम मान लेते हैं स्टूडेंट्स, ये जो ऑब्जेक्ट है, अब मान लो it moving in non uniform angular velocity. अब इसकी वेलोसिटी क्या है, यूनिफॉर्म नहीं है, एक समान नहीं है, वो बढ़ रही है, कम कम हो रही है, बढ़ रही है, कम हो रही है। तो उस केस में हमारे पास यदि हमने इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी फाइंड करनी हो वो क्या होगी, तो हम क्या करते होते हैं, लिमिट लगा देते हैं, limiting value of the average velocity. Means average velocity भी हमारे पास ऐसी होगी, delta r vector over delta t. यदि स्टूडेंट्स मोशन यूनिफॉर्म होता है तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी भी उतनी होती है। मान लेते हैं एक ऑब्जेक्ट है, एक साइकिलिस्ट है, वो साइकिल पर जा रहा है, उसकी वेलोसिटी है 6 मीटर इन 1 सेकंड। तो यदि वो 6 मीटर पर सेकंड की गति से ही जाता है, इतनी वेलोसिटी के साथ जाता है, तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी भी उतनी ही होती है। लेकिन यदि उसका मोशन इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग होता है, मीन्स वेलोसिटी में इंक्रीज और डिक्रीज होता है, तब हम क्या लगाते होते हैं, एवरेज वेलोसिटी फाइंड करते होते हैं। एंड इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के लिए हम क्या अप्लाई करते होते हैं, लिमिट अप्लाई करते होते हैं। अब यदि मोशन नॉन यूनिफॉर्म हो, वेलोसिटी में इंक्रीज डिक्रीज हो रहा है, तो एवरेज वेलोसिटी का जो केस बनेगा delta r vector over delta t, वहां पर हम लिमिट लगा देते होते हैं। मीन्स डेल्टा टी जो टाइम इंटरवल है अप्रोचेस टू जीरो। इसी केस को देख लेते हैं। ऑब्जेक्ट बिंदु ए पर है, अब हमने इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी फाइंड करनी है। मोशन मानकर अब हम चले हैं नॉन यूनिफॉर्म, तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कैसे फाइंड करेंगे, हमें एक और टाइम इंटरवल भी चाहिए। वो टाइम इंटरवल हम मान लेते होते हैं A to B, that is delta T. अब डेल्टा टी को मानना कितना है, जितना डेल्टा टी कम होगा उतनी एवरेज वेलोसिटी की जो वैल्यू है वो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के करीब होगी।
तो यहाँ पर हम कैलकुलस जो मैथमेटिक्स हैं सुजेस्टेड बाय द न्यूटन्स उनको अप्लाई करते होते हैं। स्टूडेंट्स, मैं एक और बात बताना चाहता हूँ, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी के रिगार्डिंग यदि आपको एनी कंफ्यूजन है, प्लीज प्लीज आप फर्स्ट चैप्टर में मैंने इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी का जो टॉपिक है वो ब्रीफली एक्सप्लेन किया है, तो आपने वो वीडियो देख लेनी है, तभी आप इस टॉपिक को अंडरस्टैंड कर पाएंगे what is the meaning of instantaneous velocity. Now instantaneous velocity क्या होगी? यदि हमारे पास delta t approaches to zero, जो समय में चेंज है वो इनफाइनाइट स्माइली स्मॉल हो, उस केस में जो वेलोसिटी है लीनियर वेलोसिटी वो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बन जाती है। कैसे? कब velocity, velocity equal to limit delta t approaches zero delta r vector over delta t, ये किसके इक्वल है? Equal to limit delta t approaches to zero omega r. तो यहां पर डेल्टा टी का कोई फंक्शन नहीं है, मीन्स ओमेगा एंड are है only. So it can be written as v equal to omega r. Students, अब हमने जो डेल्टा टी है वो बहुत कम हमारे पास क्या है, उसकी वैल्यू बहुत कम है डेल्टा टी की। तो for infinite smiley change in time interval delta t, तो जो लीनियर डिस्प्लेसमेंट है वो भी बहुत कम होगी। यहां पर हम वेक्टर अलजेब्रा के लॉ को अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी रिलेशन को यदि हमने वेक्टर फॉर्म में लिखना हो तो कैसे लिखेंगे? Linear velocity vector equal to omega cross r vector. तो ये तो था relation between linear velocity and angular velocity. Students, यदि आपको any confusion, any doubt regarding this topic, you can ask me in the comment box. इसके आगे की वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं that is the Angular acceleration and instantaneous angular acceleration. इसके फर्दर एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक को हम डिस्कस करने जा रहे हैं, वो आ, बहुत ही इम्पोर्टेंट है एंड लेंथ वाइज उसका टाइम पीरियड ज़्यादा होगा, तो इन द कमिंग वीडियो उनको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इस टॉपिक के रिगार्डिंग यदि any problem you can ask me in the comment box. Thank you so much for watching.